तो हमने देखा कल frankfurt ने Barcelona को एक ड्रॉप पर होल्ड किया, वन वन का स्कोर था जिससे ख़त्म हुआ मैच। मुझे लगा कि Frankfurt deserve to win the game, to be honest they had the better chances throughout the course of 90 minutes, और जिस तरीके के चांसेस उन्होंने फर्स्ट हाफ में मिस करे थे, I think थोड़ा सा वो डिसअपॉइंट होंगे कि वो मैच नहीं जीत पाए। On the other hand Barcelona fans को इतना डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए क्या है कि मैं रिलेट कर सकता हूँ कि जब एक टीम इतने अच्छे रन ऑफ फॉर्म में होती है कि जीते जा रही है, जीते जा रही है, जीते जा रही है, और डोमिनेटिंग फैशन से यही कि four four nil four nil four one, मतलब चार गोल कर करके आप सारे मैच जीत रहे हो। सेविया के अगेंस्ट इतनी ब्रिलियंट विक्ट्री थी, pedri ने जो गोल मार के मैच जिताया था, तो लगता है कि हाँ यार मतलब परफेक्ट सीजन जाना चाहिए यहाँ से तो, बट नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। अगर आप कोई भी स्पोर्ट खेल रहे हैं, हार जीत उसका एक पार्ट है। और कल का जो रिजल्ट अगर मान लीजिए Barcelona हार भी जाती तो इतनी कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती। एक पॉइंट आता है जब सामने वाली टीम जो होती है वो एक प्लान के साथ उतरती है और आप शायद उस इंटेंसिटी, उस फिजिकलिटी के लिए रेडी नहीं होते। और कल Barcelona के साथ वही हुआ है इन my opinion कि frankfurt एक गेम प्लान के साथ आई थी कि उनको अपने विंग बैक्स के साथ अटैक करना है। मिडफील्ड में किसी भी तरीके का कोई प्रेजेंस नहीं था Barcelona का अनटिल Frenkie de Jong आए और dembele आए अडामा की जगह, तो फिर हमको देखा कि बॉल पे और थोड़ा सा कॉन्फिडेंट हो रही थी Barcelona. उनके आते ही Ferran Torres ने इक्वलाइजर स्कोर कर दिया। But by the way goal of the tournament by Asgarnov, तो मतलब वो गोल ऐसा था कि जिसके बारे में आप कुछ नहीं कर सकते, मतलब इतनी प्योर कनेक्शन थी, इतनी शानदार वॉली थी। और आप एक बार डिमिट्री पायत का गोल भी देखें जो कल उन्होंने मारा, वो तो उससे भी भयंकर गोल था, पैंतीस यार्ड से वो हाफ वॉली मार दी इन the top corner. और ये गोल भी ऐसा था मतलब जिससे डिजर्व करती थी frankfurt लीड पे जाना, तो कुछ नहीं कर सकते, वो ब्रिलियंस कभी कभी हो जाती है। लेकिन उसके बाद मुझे लगा कि Xavi के सब्सटीट्यूशंस बहुत सही थे, sixty one sixty second minute के आसपास उन्होंने कर दिया सब्सटीट्यूट, gavi और अडामा को हटा के Frenkie de Jong और dembele को अंदर डाल दिया। तो उससे हमने देखा कि भाई Barcelona का मतलब एक there was a spring in their stride और एकदम से मतलब कॉन्फिडेंस आ गया। और आते ही देखा हमने कैसा लिंकअप बनता है फरान और फ्रैंकी और dembele का आपस में, और उसके बाद जो है इक्वलाइजर स्कोर हो जाता है। लेकिन आ, कल जो है एक चीज़ ज़रूर Barcelona के सिस्टम में मुझे दिख रहा था कि अगर मिडफील्ड में कंट्रोल नहीं रहता है Barcelona के पास, क्योंकि बहुत मुश्किल हो रही थी, Barcelona दो या तीन पासेस से ज़्यादा स्ट्रिंग ही नहीं कर पा रही थी। They were giving the ball away very cheaply, जिसका फ़ायदा बखूबी उठा रहे थे विंग बैक्स frankfurt के। और बहुत बार ऐसा हुआ कि बस एक लॉन्ग बॉल और विंग बैक्स जो है वो क्लियर हो गए हैं, पीछे चले गए हैं फ्लैंक्स पे, बैक लाइन को क्लियर कर दिया है Barcelona की, और एक अंदर क्रॉस डाल दिया and there is no one to hit that ball, या फिर इंटरसेप्शन हो गया, या फिर अगर शॉट भी आया तो it was of target. तो ये बहुत बार हो रहा था कल, आ, मतलब frankfurt में इसीलिए कह रहा हूँ थोड़ा सा मतलब they have let themselves down in the final third, finishing की जहाँ तक बात है। लेकिन We all know कि रोटेशन कितना ज़रूरी होता है। कल वॉच अलोंग पे भी मैं और मुक्तेश यही बात कर रहे थे कि रोटेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी आपको la liga में भी अपनी सेकंड प्लेस को कंसोलिडेट करना है, तो ठीक है जब आपके पास अडामा का ऑप्शन है, आपके पास gavi का ऑप्शन है, तो आप क्यों उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे। और मतलब इट इज़ नॉट लाइक कि वो उन्होंने अच्छा नहीं परफॉर्म किया अभी तक, मतलब they have been absolutely brilliant, लेकिन आपकी बेस्ट स्टार्टिंग इलेवन का भी वो पार्ट नहीं है। अभी best starting eleven I still think the midfield of Frenkie, Pedri and Sergio Busquets is the best midfield for Barcelona. और Ferran Torres, aubameyang और dembele जो हमने एल क्लासिको में देखा था and which worked wonders for Barcelona. तो ठीक है, सेकेंड लेग में आई थिंक प्रॉपर इलेवन खेलेगी। Frenkie de Jong and Dembele will start from the minute first. अच्छा एटमॉस्फेयर होगा camp nou का, अब समझ आ गया है Xavi को कि किस तरीके की टीम है frankfurt, कितनी फिजिकल टीम है। रेफरी के बारे में थोड़ा सा बोलना चाहूँगा, काफ़ी गलत डिसीजंस रेफरी के अगेंस्ट Barcelona, और बहुत बार ऐसा हो रहा था कि रेफरी जो है वो रिएक्ट ही नहीं कर रहे थे किसी भी फाउल पे। I understand the approach कि भाई गेम को जो है वो रुकने नहीं देना है और गेम चलते रहना चाहिए, मुझे पसंद आती है वो चीज़, लेकिन कल कुछ ज़्यादा ही हो रहा था कि जो रेफरी है वो आई uh, थिंक कुछ फाउल्स को तो कंसिडर ही नहीं कर रहा था कि भाई ये फाउल भी है क्या, और और बहुत मुझे लगता है उन्होंने ढील बरती है प्लेयर्स को कल, तो ठीक है मतलब। लेकिन हाँ, एक चीज़ हमको पता चलती है कि frankfurt जो है काफ़ी एक वेल ड्रिल्ड टीम है, विंग बैक्स का बहुत बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करते हैं और फिजिकल टीम है बहुत ज़्यादा, तो उनको आपको निगेट करना है अगर तो मिडफील्ड में आपको कंट्रोल रखना पड़ेगा और किसी तरीके से उनके विंग बैक्स पे अंकुश लगाना पड़ेगा जिससे वो वाइड एरियाज से आपको परेशान ना कर पाए। तो Xavi will be wary of that. और क्या होता है ना यार, देखो इतना बड़ा सीजन होता है ना, जब आप एक यूरोपियन टाई खेलते हो तो वो एक ऐसी टीम से खेल रहे हो आप जो आपकी लीग में नहीं खेल रही है, तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है प्रिपेयर करने का, आपको पता नहीं है कि सामने वाली टीम किस तरीके की फुटबॉल खेलने वाली है, क्योंकि उनका फुटबॉल का स्टाइल अलग है, कल्चर अलग है, बहुत सारी चीज़ें अलग है। तो ठीक है, it happens. तो इतना कुछ मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा था कल भी क्यों रिएक्ट कर रहे थे लोग, और आज भी मैं Twitter पे देख रहा हूँ तो बहुत लोग तो मतलब ऐसे डिसअपॉइंट से हो गए Barcelona के परफॉर्मेंस से। मेरे हिसाब से तो नहीं होना चाहिए, मतलब ये तो एक रिजल्ट है जो आएगा ही कभी ना कभी, आप मैच भी हारेंगे, एक पॉसिबल नहीं है ना कि आप सारे ही मैच जीतते रहे अनलेस your Barca Femení, मतलब वो तो मैडनेस ही कर रही है वो टीम, वो तो they are the best team ever to have played the game, तो उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। बट uh, ये गेम ऐसा है कि यहाँ पर जो है लॉ ऑफ एवरेजेस काम करता है कभी कभी, और मतलब ठीक है परफॉर्मेंस एक उतनी अच्छी नहीं रही, इसका मतलब ये नहीं है कि आगे भी चीज़ें ठीक नहीं होंगी। मैं इसको वन ऑफ रिजल्ट भी नहीं बोलूँगा क्योंकि frankfurt प्लेड रियली वेल, उनका एक गेम प्लान था जिसको उन्होंने बहुत अच्छे से एग्जीक्यूट किया, और I think they would be disappointed कि they did not get the win. But अब सेकेंड लेग camp nou में तो वहाँ मुझे लगता है कि Barcelona को रिजल्ट निकाल लेना चाहिए। टेन मैन होने के बाद भी frankfurt जो है वो चुप नहीं हो रही थी, ऑल दो Barcelona के पास कंट्रोल ज़्यादा आ गया था, लेकिन एक दो बार ऐसा हुआ था कि काउंटर पे कोशिश कर रही थी frankfurt परेशान करने की Barcelona को, तो काफ़ी ब्रेव खेली Frankfurt, and I think draw is the least that they deserve, मतलब could have got so much more out of this game.
तो ये एक छोटा सा मेरा पोस्ट मैच रिएक्शन है, रिव्यू ना माने इसको। मैं बस यही बोलना चाह रहा था कि मतलब मैच की बात तो हमने कल डिस्कस कर ही ली थी वॉच लॉन्ग पे, एक बस रिएक्शन है कि क्यों आपको डिसअपॉइंट नहीं होना चाहिए फिर a Barcelona fan from this result, क्योंकि इस तरीके की परफॉर्मेंसेज होंगी, इस तरीके के रिजल्ट्स होंगे, तो there is so much to look forward to and I think the team is doing really well. Erik ten Hag का जो है वो अपॉइंटमेंट ऑलमोस्ट कंफर्म होने वाला है मैनचेस्टर यूनाइटेड की तरफ से। फैब्रिजियो रोमानो तक ने कह दिया है कि negotiations are almost in place और कभी भी जो है हमको वो न्यूज़ मिल सकती है। डच लीग एक बार ख़त्म हो जाएगी, उसके बाद जो है वो न्यूज़ आ जाएगी कि भाई क्या सीन है एरिक टेन हैग का। और Erik ten Hag definitely will be the right man to lead Manchester United. यहाँ पर एक चीज़ है जो मैनचेस्टर यूनाइटेड फैंस को मैं बोलना चाहता हूँ, जो कल हमने लाइव स्ट्रीम में भी डिस्कस करी थी, कि patience is the key. Patience रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप पेशेंस नहीं रखेंगे और आप सोचेंगे कि एकदम भाई इंस्टेंट रिजल्ट्स मिल जाए और आते ही टेन हैग जो है एक डेढ़ सीज़न में चीज़ों को ठीक कर दे, तो वो तो देखिए पॉसिबल नहीं होगा। क्योंकि किसी भी टीम को अगर जिसमें इतना ज़्यादा मैस है, इतना ज़्यादा डेडवुड है, उसको हटा के फिर से रीबिल्ड करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। Case in point Jurgen Klopp and Liverpool. तो एरिक टेन हैग भी इसी तरीके के मैनेजर है, मतलब उनको आपको टाइम देना पड़ेगा। आप ये नहीं सोच सकते कि आपने उनको एक टीम असेंबल करके दे दी और वही चल खिला, चल ट्रॉफीज जीता, नहीं है। उनका एक अलग तरीका है काम करने का। आईएक्स में जैसे हमने देखा है ग्राउंड अप से टीम बनाते हैं। आईएक्स ने रेगुलरली हर सीज़न, चाहे वो विंटर ट्रांसफर विंडो हो चाहे समर ट्रांसफर विंडो हो, प्लेयर्स लूज किए हैं। Ajax has become that feeder club for all the big clubs around Europe. उसके बावजूद वो सीजन ऑन सीजन अपनी टीम को रीबिल्ड करते हैं विद the scouting, academy से प्लेयर्स को ग्रेजुएट करना, और मतलब जो भी मतलब उनको लगता है कि राउंड the world या यूरोप के अराउंड जो भी प्लेयर्स उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करें अपने अपने क्लब्स में, वो उनको वो रिक्रूट कर लेते हैं और उस हिसाब से प्लेयर लाते हैं जो उनके सिस्टम या स्टाइल में फिट होते हैं। तो वो बहुत एक उनकी अच्छी अप्रोच है regarding how to rebuild the club. तो वो बहुत मतलब काम कर सकती है मैनचेस्टर यूनाइटेड की, अगर उनको पूरी अथॉरिटी दी जाए, उनको बोला जाए कि भाई आप हमारे जो टेक्निकल डायरेक्टर्स हैं और जो स्पोर्टिंग डायरेक्टर्स हैं और जो लोग हैं इंचार्ज ऑफ ट्रांसफ़र्स, उनके साथ बैठ के आप अपने हिसाब से काम करेंगे तो ही कुछ हो सकता है। लेकिन आप सोचें कि भाई एक सीज़न कुछ नहीं हुआ, दो सीज़न कुछ नहीं हुआ और कुछ नहीं मतलब टीम कर पा रही है तो फिर क्या होगा आगे, और टेन हाग तो बेकार मैनेजर है, वो सब अगर आपने कर दिया तो भाई दिक्कत हो जाएगी फिर तो, मतलब वो विशियस सर्कल में आप फंस जाएंगे। एक विशियस साइकिल चालू हो जाएगी कि एक मैनेजर आता है, हल्का सा रीबिल्ड करता है, फिर आप उसको निकालते हैं, फिर एक मैनेजर आता है, कुछ करता है, फिर आप उसको सैक कर देते हैं, जो कि हुआ हो जो कि हुआ है सर एलेक्स फर्ग्यूसन के रिटायरमेंट के बाद। तो देखते हैं क्या होता है, बट यही है कि पेशेंस is the key. चलिए गाइस, फिर मिलते हैं जल्दी, जब तक अपना ध्यान रखें, take care and peace out.